तो जिस दिन केसी त्यागी ने अपने राष्ट्रीय प्रवक्ता पद से इस्तीफा दिया था, उसी दिन हमने एक बात कही थी कि भारतीय जनता पार्टी भी तैयार हो जाए अपने किसी एक नेता को बलि देने के लिए। और अब वो घड़ी आ गई है जब भारतीय जनता पार्टी Bihar के एक बड़े नेता को एक बड़े पद से हटाने जा रही है, और वो भी नीतीश कुमार के इशारे पर। जी हां, VijaySinha को उप मुख्यमंत्री पद से हटाने की तैयारी पूरी हो चुकी है। बहुत जल्द ये अपडेट आएगा कि VijaySinha को उप मुख्यमंत्री पद से हटा दिया गया है, इसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। Nitish Kumar और samratchaudhary के इशारे पर सब कुछ हो रहा है। जहां एक तरफ samratchaudhary से यह पूछा गया था कि आप पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पद को छोड़ेंगे कि उप मुख्यमंत्री पद को छोड़ेंगे, उसमें samratchaudhary ने कहा था कि प्रदेश अध्यक्ष पद को हम छोड़ते हैं, हम उप मुख्यमंत्री रहेंगे। और फिर samratchaudhary ने Nitish Kumar से मिलकर यह बातचीत की कि अगर आपको काम करने में दिक्कत हो रहा है, दो उप मुख्यमंत्री के साथ आप काम नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आप कहिए VijaySinha को हटाने के लिए। और अब VijaySinha को लेकर बातें सामने आ गई है कि उनको भारतीय जनता पार्टी उप मुख्यमंत्री पद से हटाने जा रही है। देखिए, VijaySinha और samratchaudhary का मेल कभी नहीं बना है। चाहे आप बात कर ले, जब VijaySinha सदन के अध्यक्ष थे उस समय samratchaudhary किस कृषि मंत्री हुआ करते थे और सदन में ही दोनों भिड़ गए थे। samratchaudhary ने इतना कह दिया था कि व्याकुल नहीं होना है। VijaySinha को यह बात बुरी लगी थी। और VijaySinha और Nitish Kumar का भी मेल नहीं बैठता है, सदन में ही देखने को मिल गया था। जब वो अध्यक्ष थे तब Nitish Kumar से ही भिड़ंत हो गई थी। तो VijaySinha का मेल ना samratchaudhary से बनता है ना Nitish Kumar से बनता है, और इसीलिए ये दोनों चाहते हैं कि VijaySinha को उप मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाए। और अब लगभग सहमति बन गई है, VijaySinha को कभी भी कह दिया जाएगा टाटा बाय बाय अलविदा, आप अब जाइए आराम करिए, आपकी उम्र हो गई है। जहां एक तरफ कहा गया कि देखिए भूमिहारों में श्री कृष्ण बाबू के बाद एक ऐसे नेता हुए जो इतने बड़े पद तक पहुंचे। हालांकि मतलब उप मुख्यमंत्री बनना भी कोई मामूली बात नहीं होता है, सदन का अध्यक्ष बनना भी मामूली बात नहीं होता है। तो VijaySinha को दोनों पद मिला, सदन का अध्यक्ष पद भी मिला, उप मुख्यमंत्री पद भी मिला, उसके बाद मंत्री भी रहे। तो इन तमाम चीजों को देखते हुए अब VijaySinha का कद छोटा किया जाएगा और कद इस तरीके से छोटा किया जाएगा कि मंत्री रहेंगे लेकिन उप मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाएगा। Nitish Kumar दो उप मुख्यमंत्री के साथ काम करने में सक्षम नहीं है, वो उनका शिकायत हमेशा रहता है कि दो उप मुख्यमंत्री के साथ तालमेल नहीं बैठ पाता है, हम समझ नहीं पाते हैं कि किस उप मुख्यमंत्री को पहले नंबर पर रखें, किसको दूसरे नंबर पर रखें। तो वहीं दूसरी तरफ यह भी कहा गया कि देखिए सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री हैं, विजय सिन्हा उप मुख्यमंत्री के उप मुख्यमंत्री हैं, यानी कि सम्राट चौधरी उप मुख्यमंत्री और उनके उप मुख्यमंत्री हैं विजय सिन्हा, तो उनको पद से हटाने में कोई दिक्कत नहीं है। तब आगे देखिए क्या होगा, क्योंकि जब आपने देखा होगा जब रेणु देवी और तारकिशोर प्रसाद उप मुख्यमंत्री थे, उस समय तारकिशोर प्रसाद उप मुख्यमंत्री थे और रेणु देवी उप मुख्यमंत्री की उप मुख्यमंत्री थी। और अब आगे क्या होगा, विजय सिन्हा को किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी मनाएगी, ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव है और उनको चुनाव भी लड़ना है और भारतीय जनता पार्टी से वो नाराज भी नहीं हो सकते। सम्राट चौधरी का कद काफी बड़ा है। आगे देखिए क्या होता है, उप मुख्यमंत्री पद से इनको हटाने के बाद कौन सा पद दिया जाएगा, ये भी एक बड़ा सवाल है। भूमिहारों को किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी साधेगी, ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि भूमिहारों के अंदर तो एक खुशी थी कि उनके नेता को उप मुख्यमंत्री पद पर बैठाया गया। अब आगे क्या होगा, किस तरीके से भूमिहारों को मनाया जाएगा कि नहीं नहीं, नहीं उप मुख्यमंत्री से बड़ा पद दे दिए हैं, आप चिंता मत करिए। आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.